Hey, hi everyone, my name is Sumit and I welcome you all to the Civils Club. So देखिए, आज हम लोग बात करेंगे अबाउट Prelims 2024 एंड उसके बियॉन्ड जो लोग भी तैयारी करना चाह रहे हैं तो उनसे आज स्पेशली मैं बात करना चाहूँगा। एंड देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स का मैसेज आ रहा था कि yes sir, we do want to prepare once again, but 2023 के पेपर ने ऐसा शौक में सबको डाल दिया है, तो कैसे हम तैयारी करें, क्या हम करें, राइट। तो मैं 2024 के लिए आपको एक, एक ये वीडियो बना रहा हूँ, right. And this is a some kind of insurance for the prelims 2024, right. And why मैं देखिए कह रहा हूँ इंश्योरेंस है ये वीडियो, राइट, क्योंकि अगर आप इसको, इसको फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आप will, you will be on a safer side. अब देखिए, 100% तो गारंटी किसी की चीज़ की भी नहीं है और ना ही मैं क्लेम करता हूँ, राइट, कि 100% आएगा, ये सब नहीं, but definitely you will feel a lot safe while giving the prelims exam. ये इस बात का मैं आपको वादा करता हूँ। और जो लोग भी मेरे साथ जुड़े हैं, जिन्होंने भी अभी तक मुझे फॉलो किया है और जो मेरी वीडियोस डिस्कस हुई हैं, डेफिनेटली उनको एग्जाम में फ़ायदा हुआ भी है और ये बात बिल्कुल फैक्ट है क्योंकि मुझे भी हुआ है, राइट। और मैं इस एग्ज़ाम को 2-3 बार Prelims निकाल चुका हूँ, तो उस बेसिस पे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, बोथ पुराने as well as changing pattern में, जहाँ पे पेपर बहुत रैंडम हो रहा है, ठीक है। तो क्या है, कैसे है, Prelims 2024 पे मैं आपके साथ अभी डिस्कस स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले देखिए, Prelims 2024 पे आप बात कर रहे हैं, UPSC 2024 के लिए बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे एक ना एक इंग्लिश का ये स्टेटमेंट बहुत मुझे पसंद है, know thy reality and know the reality. What is know the reality? Means you should know what is the demand of the exam and specially prelims, right. And know thy reality, thy means yours, कि भाई where are you. In Hindi में अगर बोलूँ तो how much deep are you, तुम्हारी औकात क्या है, राइट। ये आपको पता होना चाहिए। If you don't know this, you are in dead trouble, right. And आज के ज़माने में क्या होता है, इतनी वीडियोस, इतना मटेरियल हो गया है कि हम सब क्या होते हैं, दोनों चीज़ों से दूर हो जाते हैं। रियलिटी से भी दूर हो गए कि एग्जाम की डिमांड क्या है, एज वेल एज हम क्या हो गए, हम अपने आप की भी रियलिटी से दूर हो गए कि वेयर आर वी स्टैंडिंग। तो दोनों का आपको सही से पता होना चाहिए। ये चीज़ आप समझिए पहले ही, तो ये चीज़ ये एब्सोल्युटली क्लियर होना चाहिए। तो मैं बात करता हूँ कि आखिर what is the demand of this exam, इसको पहले आपको यहाँ समझना है। तो देखिए, अब Prelims ने क्लियरली बोल दिया है कि कोई भी ये एलिमिनेशन और ये सब जो भी चलता था, जो 1 की पता है, 2 पता है, ओनली 2 और ये सब चीज़ें, ये सब हमेशा के लिए एलिमिनेट हो गया है एंड अब से कभी नहीं दिखेगा, क्योंकि वंस UPSC eliminates this, अब ये वो कंटिन्यूसली फॉलो करेंगे। तो जो भी ऐसा कोई सोच रहा है कि भाई क्या बोलते हैं अगले साल वापस आ जाएगा ये वो, नहीं भाई, They know it for sure कि अब ये कभी नहीं आने वाला है। तो हो सकता है कि अब, अब लिटरली उन्होंने ऑप्शन हटा दिए। तो आप इसको ऐसे देखो कि भाई exam is straight a hit, straight a yes और a no between the knowledge. This is what is the reality and this is what I called is called it as the know the exam. Exam is purely an exam of knowledge. अब, अब कोई भी यहाँ पे नाटक कर ले, लक है फक है, भाई कुछ नहीं है, ठीक है। तुम्हें पता है तो पता है, 100 में गारंटी है, अगर तुम 100 का 100 तुक्का मारोगे, यू, you won't remain on the positive side, selection नहीं होगा। दो चार फंस गए चलता है यार, दो चार देखो की बात नहीं है, बट ये तो मानते हो ना यार कि it's always a game of knowledge. मैंने ये फर्स्ट वीडियो भी जब मैंने पिछले साल भी प्री मेरा मैंने निकाला था, मैंने ये बोला था it's always a game of knowledge. 80 से 100 नंबर की नॉलेज है, एलिमिनेशन और वो सब चल के 120 हो जाता है, ठीक है। अब वो भी हटा दिया, तो इसका मतलब क्या है, अगर आपको पता है तो पता है, नहीं पता तो नहीं पता। यानी you should be focusing on the knowledge. Knowledge is the ultimate reality. और ये मैं नहीं, भगवान से पहले सोक्रेट्स भी बोल चुका है, और उसके बाद प्लेटो, एरिस्टोटल सबने ये चीज़ रिपीट करी है। So knowledge is the ultimate reality. और यहीं पे देखिए आपको बहुत आसानी से फंसाया जाता है थ्रू ऑल दोज वीडियोस जिसके बारे में हम बात करेंगे, जहाँ पे आपको क्या है, आपको सिंपली इससे पुश अप किया जाता है कि अरे ये तो इसका है उसका है, ठीक है, राइट। समझो हमारा सिलेक्शन नहीं होना मेरे भाई, इसका मतलब ये नहीं है कि किसी का नहीं हो रहा। समझो 13,000 बच्चे उन्हें मिलेंगे, ठीक है, 13,000 मेंस लिखेंगे, हम चाहे कितना भी, कितना भी रो लें, कितना भी फाइट कर लें, आई एम सॉरी अगर किसी को भी बुरा लग रहा हो, but the fact is it is a competition, it is a ruthless competition, and इसीलिए know where are you. And for the first time आप अपने आप को जानो, ठीक है। जानने के लिए सबसे पहले आप रियलिटी को टेस्ट करो कि भाई मैं कहाँ हूँ, मेरी कितनी नॉलेज है, simple as that. And then you should be progressing towards this journey as you can say increasing the knowledge वाली जर्नी, ठीक है। और मैं क्यों ये अभी वीडियो बना रहा हूँ, राइट, क्यों मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि नॉलेज का इंक्रीमेंट, और इसी से ही मैं लिंक करूंगा आगे, क्वेश्चन सॉल्विंग स्किल्स, ये सब टाइम लेती है डेवलप होने में, एक दो दिन में नहीं हो जाता अरे झट से आज मैंने क्वेश्चन सॉल्व कर दिया, ठीक है। आपको यूपीएससी की लैंग्वेज, आपको यूपीएससी वाली नॉलेज लेने में एक पूरा साल लगेगा। अभी मैं बताऊंगा कैसे नोट्स वगैरह बनाने, मैंने शेयर भी करें, but this is what you need to understand very clearly. Knowledge का गेम है, पूरे साल अगर आप तैयारी कर रहे हो, नॉलेज आपको बढ़ानी है। It is as simple as that, but obviously you need to work in the right direction, ये आप ध्यान कर लो। तो अब क्या इंश्योरेंस मैं आपको बता रहा हूं जो अगर आप करें तो डेफिनेटली आपकी नॉलेज बढ़ेगी, वो ये है, एक इंश्योरेंस का प्रीमियम आप चुकाओ।
Insurance का प्रीमियम ये होता है कि थोड़ा थोड़ा सर मैं पैसा हर महीना दूंगा ताकि मैं आगे जाके कभी कोई दिक्कत आए तो मैं वो पैसे से आपका इंश्योरेंस का अमाउंट निकाल के I can help myself. यही चीज़ यहाँ पे भी आपको यूपीएससी चाहता है आप Prelims Insurance प्रीमियम चुकाओ। और मेन मैंने ये कॉन्सेप्ट बनाया है और ये कॉन्सेप्ट मेरे पे बहुत अच्छा बैठा है। बहुत सारे स्टूडेंट जिनको मैंने बताया they were very happy and they were very comfortable in the exam. ठीक है, मेरा हमेशा से यही मानना है भाई सब पढ़ के जाओ, कुछ इंपॉर्टेंट नहीं होता। ठीक है, वो तो फिर सट्टाबाजी हो गई ना। ठीक है कि सर दो क्वेश्चन पढ़ के गया मजा आ गया वही आ गया, अरे ये सट्टा है, आज आया कल नहीं आएगा। ठीक है, और एक सट्टे पे क्या आप पूरी साल की मेहनत को लगाओगे? सिंपल। तो मेरा साफ मानना है don't take risk when you study, study everything, but obvious ही बात है we can not study everything in a day. तो पूरे साल आप एक जर्नी को एक लेके चलो एंड हर रोज आप क्या है एक छोटा सा प्रीमियम है आप 20 क्वेश्चन का चुकाओ, क्या है एक सेपरेट कॉपी बनाओ, डेली 20 क्वेश्चन करो स्टैटिक के, एंड जिसमें go for the 10 question of PYQs and in PYQs को मैं बताऊंगा कैसे करना है क्या करना है, राइट। एंड 10 क्वेश्चन आप किसी भी एक you can say जो स्टैटिक सीरीज आती है, चाहे विजन की चाहे फोरम की, अच्छे बड़े इंस्टीट्यूट की, छोटे मोटे की नहीं, इनकी आप करो। ठीक है, एंड पूरे साल लेटर से अगर आप आज जून से फर्स्ट जून सेकेंड जून जब भी तैयारी स्टार्ट करो, लेटर से आज फर्स्ट जून है, ठीक है, तो आप इसको कंटिन्यू करो टिल योर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी तक करते रहो, ये पंद्रह पंद्रह बीस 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 क्वेश्चन करते रहो, क्योंकि दिस फरवरी के बाद से तो सब लोग, दिसंबर के बाद से तो सब लोग प्री मोड में लगेंगे। The entire year if you work and if you give the small time to prelims, तो भाई Prelims की इंश्योरेंस की Prelims की प्रोबेबिलिटी आपकी डेफिनेटली बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि आपका नॉलेज बेस बढ़ रहा है। एक ऐसे मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं कि देखिए अगर आपने ये करा तो इस टाइप से देखिए मैं जब करता था अपने टाइम में डे वन डे टू ऐसे नोट्स बनाता था, राइट। एंड डेली डेली यहाँ पे क्या करता था, लिखता था सी आर आर एस का जो भी मेरी गलतियाँ हो रही है मैं डेली डेली वो छोटे छोटे पॉइंट छोटे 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 ऐसे पॉइंट्स लिखता था। एंड इनको बार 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 डेली डेली बेसिस पे आप एक दिन पढ़ोगे, एक दिन लिखोगे, अगले दिन उसका रिवाइज करोगे तो क्या होगा, ये सब चीज़ें आपके ना बिल्कुल ब्रेन में कहते हैं एंड ब्रेन से ज़्यादा ब्लड में, this will enter your blood and once the thing enter your blood तो क्या होगा, वो चीज़ें आपको याद रहेंगी, आपकी नॉलेज बढ़ेगी। And as I said UPSC is a game now of knowledge, और नॉलेज ऐसे ही बढ़ती है, राइट। छोटे छोटे पॉइंट्स को आप लिखो डेली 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 डेली, उसे देन रिवाइज करो, ठीक है। Once F D I always an F D I, यहाँ पे लिख दिया who 80% budget is through voluntary contribution, F P I is allowed in A I F, R E I T S and InvITs, right. अब इन्विटीज पे इस साल क्वेश्चन आया था, इन्विटीज मैंने पढ़ा था कि इन्विटीज को आप टैक्स कर सकते हो, एंड देखो वो चीज़ सही हो गई। इस साल इन्विटीज पे क्वेश्चन आया था कि वो इन्विटीज आपका एक टाइप का some kind of mutual fund ही है, बस वो आपके रियल एस्टेट वगैरह में लगाते हैं, राइट। तो सी ये आपने लिख दिया, ठीक है। कमर्शियल पेपर पे भी पहले यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है, right. Financial stability development council पे भी यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है।
तो इस तरीके से क्या है, इस तरीके से आप अपने डेली नोट्स बनाते जाएं फॉर द Prelims एंड इसको आप एक टाइप का एक इंश्योरेंस का एक प्रीमियम की तरह माने। 10 questions of the test series मुझे सॉल्व करने हैं एंड 10 क्वेश्चंस मुझे क्या सॉल्व करने हैं, मुझे सॉल्व करने हैं of the previous year question. दोनों को देखिए ऐसे सॉल्व करें कि एक आप एग्जाम में बैठे हैं, 10 क्वेश्चन आ रहे हैं, यहाँ पे आप थोड़ा सा तुक्का भी मार सकते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। This is what is the question solving skill जो टाइम के साथ बढ़ती है, जो टाइम के साथ डेवलप होती है। This is what you need to do for the whole year. 20 से स्टार्ट करें, धीमे धीमे 30 पे भी आए, ठीक है। देखिए समझिए, इट्स अ कंपटीशन। यहाँ ये नहीं है सर मैं थक गया ये वो, भाई तुम्हें अपनी नॉलेज बढ़ानी है, तुम कभी भी तैयारी स्टार्ट करो प्री की। किसने बोला कि भाई प्री की तैयारी जनवरी फरवरी में मार्केट में बेचा जाता है, क्यों? You know this is the most toughest stage of the exam, right? And this is, I, I call this prelims as a confidence breaker. First step में ही आपको एक तमाचा मारता है, राइट? एंड आपकी पूरा मेहनत, पूरा साल online is, is on the line of this one prelim. So how can you take the risk with this दोस्त? तो इसीलिए मैं आपको सबसे पहले एडवाइस कर रहा हूँ, अगर ये एग्जाम निकालना है आपको, अब ये ऐसा हो गया है कि focus a lot on pre, pre and pre. Simple है भाई। And when you focus a lot on the pre, शुरू से ही देखो, साल के डे वन से आप करो, ठीक है। अब ऑब्वियसली बात है, शुरू में आप सिर्फ 5% फोकस करो, 10% फोकस करो, बट डेली आप कुछ टाइम प्री के लिए दिए। चाहे कोई मेंटर बाबा आपको ये चिल्ला चिल्ला के बोले कि अरे भाई प्री तो हो जाएगा ये वो, भाई जब नहीं होगा ना तेरा, पूरे साल तू बैठेगा और पूरे साल तुम बैठोगे और पूरे साल तुम सिर्फ तालियां मार रहे होंगे और देख रहे होंगे जब दूसरे सेलेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। And this is the first step where the confidence gets broken. इसीलिए मैं, मैं जबकि Mentorship देता हूँ अबाउट द मेंस वगैरह, मैं हर एक से यही कहता हूँ, PSIR में पढ़ाता हूँ मैं, जितना भी मेंस का G S one, G S four, ethics वगैरह पढ़ाता हूँ, मैं सबसे यही बोलता हूँ भाई प्री निकालो यार, प्री निकालो, मेंस में निकलवा रहा हूँ ना, तुम प्री निकालो, ठीक है। तो don't take any you can say, uh, uh, casually with the pre. पूरे साल आपको प्री के लिए तैयारी स्टार्ट करनी है और कल से ही करनी है। कुछ नहीं भाई, आधे घंटा दे दे, इतना कोई बिजी नहीं है, कोई इतना मेंस का नहीं पढ़ रहा है, बट वही है ना, you need to bring this discipline and this is what is the power of compounding. जब आप कंपाउंड करते हो, ऐसे करते जाते हो, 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 8-10 मंथ्स बाद you see a drastic improvement in your knowledge. You see all the static portion is literally have been mucked up by you. तुम्हें फट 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 याद है। You, you have drastically increased question solving skills. और उसी टाइप के ही तो क्वेश्चन आएंगे। टॉपिक्स तो कितना सारा रिपीट होगा, हाँ है ना। अब जैसे पी वाई क्यूज अगर आप देखो तो P Y Qs और lot of P Y Qs were repeated this year, right. Forest वगैरह पे पहले क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, इस साल भी पूछे गए हैं, राइट। फ्लैग्स पे पहले आई थिंक 1-2 साल पहले फ्लैग पे कुछ क्वेश्चन पूछा गया था, राइट, तो इस साल फ्लैग कोड पे क्वेश्चन पूछ लिया गया। तो स्पोर्ट्स पे आ रहा है, दो एक साल पहले भी आया था, इस बार पूछ लिया, चेस स्पोर्ट्स और वो वाला जो चेस ओलंपियाड वगैरह है। तो ये सब क्या है, आप शुरू से साल के पढ़ते चलो, वही चीज़ है करंट अफेयर का भी, लास्ट मोमेंट पे सब प्री के लिए करते, क्यों? Why can't you do that on a daily basis? Simple है भाई, इंश्योरेंस करवाओ, डोंट टेक अ रिस्क। अगर आप रिस्क लेते हो, अगेन वही प्रोबेबिलिटी है कि भाई नहीं होगा, नहीं होगा, पूरे साल वेट करोगे। और कितने सारे मुझे दुख होता है भाई, मैसेज करते सर फोर्थ अटेम्प्ट था, ऐसा हो गया, वो ऐसा हो गया। समझो भाई, ठीक है, आपका नहीं हो रहा, हमारा नहीं हो रहा, इसका मतलब ये नहीं है कि यार किसी का नहीं हो रहा दोस्त, हो रहा है, पीपल आर गेटिंग सेलेक्टेड, ठीक है। तो ये करो आप, ये काम 20 क्वेश्चन करो डेली, डेफिनेटली आपको फ़ायदा मिलेगा, गारंटी के साथ मैं बता रहा हूँ। मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है, मेरा Prelims निकला है, ठीक है, क्योंकि देखो उस निकालना पे उस दिन पे भी होता है, ठीक है, but I was very much confident कि मुझे आता तो है पेपर में, ऐसा तो नहीं है कि मैं बिल्कुल ही तुक्के मार रहा हूँ, right. The second thing is आप इसके सेग्रीगेटेड नोट्स बनाओ, जैसा कि मैंने आपको दिखाया है, and revise them daily. It should go into your brain as well as into your blood. It is as simple as that. Daily daily जो आप पढ़ रहे हो उसको डेली अगले करने से पहले, अगले दिन के 20 क्वेश्चन से पहले पुराना रिवाइज करो, देन पुराना रिवाइज करो। हो ही नहीं सकता कि भाई तुम्हें याद ना हो, simple as that. Next point is about the C SAT, sorry CAT, right. And इसका भी देखो यही फंडा है, if you are weak in aptitude, which definitely everyone is, तो भाई इसको सीरियसली लो। हर रोज़ आप कुछ नहीं, ऐसी 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, 2-3 क्वेश्चन करो। डरो मत कि नहीं भाई मुझे ये बाद में करना है या नहीं यार सी सैट कर रहा हूँ मैं, टाइम वेस्ट हो रहा है। भाई इस साल देख लेना बहुत बच्चों सी सैट की वजह से कट ऑफ को लो करेंगे। कट ऑफ अराउंड वही रहता, 88, 87 तक ही रहता, but because of this C SAT factor, ऐसे ऐसों को मैं जानता हूँ 100, 105 आ रहे हैं सर, सी सैट 63, 64, लाइन पे 65, 66, 68, कुछ भरोसा नहीं है, दे आर गेटिंग एलिमिनेटेड। तो प्लीज़ भाई सी सैट को आप सीरियसली लें। एंड अगेन इम्प्रूव करने के लिए फ्री में यूट्यूब पे डेली आप वीडियोस कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा देखें, 5-10 मिनट आप क्वेश्चन सॉल्व करें, पी वाई क्यू सॉल्व करें, 2 क्वेश्चन 3 क्वेश्चन डेली पी वाई क्यूज के सॉल्व करें। आप देखें सी सैट में, and you will find a lot of patterns are getting repeated in the C SAT, ठीक है। तो सी सैट हो सकता है, हाँ इसको हवा बना दिया गया बिकॉज बहुत सारे बच्चों का नहीं निकला, and the reason is simple कि भाई UPSC ने जो अपना लेवल है अब उसको ड्रास्टिकली बढ़ा दिया है सी सैट में, और अगले साल मेरे भाई और बढ़ेगा। तो ये ना सोचो कि अगले साल कम होगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। And then as I said शुरू में ही ये बात, you need to take pre very very seriously. क्यों? क्योंकि it is the first confidence breaker and this is where you can, you can say अगर प्री नहीं निकलता ना भाई तो जनरली नेक्स्ट ईयर पे वो पोस्टपोन होता है, डेफिनेटली होता है। एंड नेक्स्ट ईयर हमारी ना धीरे धीरे you find with age, first attempt second attempt के साथ हमारी एफिशिएंसी कम होने लग जाती है। तो जिस साल प्री निकला जितना लेट, फिर आप जब मेंस खाओगे ना वो पुश नहीं आ पाता, वो पुश शायद यहीं तक ही रहता आता है, ठीक है। अगर फर्स्ट अटेम्प्ट में ही पुश निकलता है फर्स्ट, तो आपका जो मेंस होता है वो यूं जाता है, and then you come, you come, you go like this.
बट अगर आपका प्री रुका, फिर नेक्स्ट अटेम्प्ट में रुका, फिर नेक्स्ट टाइम ऐसे, तो वो आपका ग्राफ ऐसे होता है, एंड देन इतना सही पुश आ पाता है, ठीक है। This is, this happens with age दोस्त, मैं बता रहा हूँ, ठीक है। I am, I am someone who is from the senior field, तो मुझे ये, ये चीज़ पता है। So if you are someone who is watching this video and if you are someone जो फर्स्ट अटेम्प्ट सेकंड अटेम्प्ट दे रहा है, तो मेरे दोस्त forget about the mains, forget about the mains. मैं तो कह रहा हूँ for you victory should be कि भाई प्री निकालना है, और ये सत्य बात है। उत्कर्ष द्विवेदी की मैंने टॉपर टॉक देखी थी, वो तो साफ बोलता था सर मैं तो प्री निकालने आया था। मैंने कहा भाई प्री निकाल लो, मेरे घर में तो लोग पागल हो जाएंगे, ठीक है। अब उस, उसने प्री निकाल लिया, उसी साल मेंस भी निकल गया, इंटरव्यू भी दे दिया, तो अलग ही कॉन्फिडेंस आ गया, अलग ही कॉन्फिडेंस आ गया। फिर फर्स्ट अटेम्प्ट में इंटरव्यू दे दिया, सेकंड में फिर प्री निकाला, इंटरव्यू निकाला, फिर इंटरव्यू तक रह गया बंदा, बट थोड़े से मार्जिन से रह गया, और अगले बार प्री मेंस थर्ड अटेम्प्ट। तो इसीलिए आपको क्या है, बेसिकली आपको इस साइकिल में अपने आप को फंसाना है। एंड फंसाना कैसे, प्री निकालना है यार। प्री जो निकालता है एक्चुअली में वही मेंस की तैयारी करता है, ठीक है। तो please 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 focus on pre from the first day itself of your preparation. If you are starting today, if you have started yesterday और if you have started 10 days ago, ये आप ध्यान रखिए। नेक्स्ट, इस एग्जाम में देखो, ये this is a very draining exam, this is a very exhaustive exam and energy exhaust इसमें बहुत ज़्यादा होती है। तो प्लीज़ ये चीज़ आप समझ लीजिए, ये एग्ज़ाम में जितनी जल्दी आप सेल्फ तैयारी स्टार्ट करेंगे उतनी तेज़ी से आपका सिलेक्शन होगा। अब जैसे मैंने आपको ये Prelims Insurance 20 क्वेश्चन डेली बताया, ये कौन करवाता है, कहाँ करवाया जाता है? कहीं नहीं करवाया जाता। And this is your hard work, this is your self study. So please do not waste your time in some random crash courses, last moment पे ले लूँगा, ये कर लूँगा, वो कर लूँगा, वो Mentorship है, ये Mentorship है, सब ड्रेन करेंगे। They are all selling some kind of recorded courses, uniform courses, and you are my dear friend is individual, you my dear friend is unique. And this is what, uh, what I come to say, know yourself, where are you, what do you want, then see if that course is good for you or if that course is, you can say, bad for you. ठीक है, आज के ज़माने में देखो, there is a, there is a ghost of what I called as Mentorship. इसके नाम पे बहुत बिक रहे हैं, सस्ता 2000 3000 के लोग कुछ भी चेप दे रहे हैं, राइट। कुछ घटिया वीडियो रिकॉर्ड करके हमारा प्रोग्राम ले लो, फर्जी टॉपर से इंटरव्यू करवा दियो, ये चल रहा है। ट्रिक्स बेच रहे, लॉजिकल गेसिंग बेच रहे, ये बेच रहे, वो बेच रहे, बिक रहा है भाई मार्केट में, राइट। देखो अगेन UPSC has shown you, ये सब कुछ नहीं काम आएगा दोस्त, ठीक है। अगर ऐसा हो रहा होता सबका सिलेक्शन होता, बट कुछ ही लोगों का सिलेक्शन हो रहा है, इसका मतलब क्या है, they are doing something differently जो आप नहीं कर रहे, and this is what you need to realise, ठीक है। तो never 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 outsource your hard work दोस्त, इट्स योर ड्रीम। कोई पूरा नहीं करेगा दोस्त, कोई पूरा नहीं करेगा, तुम्हें अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी खुद ही लेनी है।
राइट। तो कुछ भी ऐसी वीडियोस, कुछ भी आप रैंडम यूट्यूब वगैरह पे देख रहे हो जो आपको सबकॉन्शियसली इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, ट्रस्ट मी इस एग्जाम से आप और दूर हो रहे हो, ठीक है। Your guiding light should be yourself, ठीक है। Your guiding light should be the previous question, ठीक है। एंड ऑब्वियसली अगर आप कोई किसी, किसी के अंडर हो, कोई टीचर वगैरह है, तो उनकी प्रॉपर बात को फॉलो करें, right. But just by saying, just by looking कि अरे यहाँ से खूब रिजल्ट आ गया, कुछ भी टॉपर ने कह दिया वगैरह, भाई everyone is unique, you don't know what work for them, even they don't know what work for them, right. और आपको भी नहीं पता चलेगा कैसे है क्या है। But one thing is for sure, your hard work will not go in vain. चाहे आज लक आए चाहे कल लक आए, लक आता जाता है, हार्डवर्क कांस्टेंट होना चाहिए। तो जो बच्चे सिर्फ लक पे है कि अरे यार मैं तो लक पे है, मैं तो करूँगा ही नहीं, वो तो पक्का मरेंगे, क्योंकि जिस दिन उनका लक चलेगा उस दिन उनके पास हार्डवर्क नहीं होगा, नॉलेज नहीं होगी to crack the exam, right. And हो सकता है आपने हार्डवर्क करा और लक नहीं चला, चलो ठीक है सब वो करते तो नेक्स्ट टाइम तो चलेगा, right. Then your hard work would definitely reap fruits. तो इस चीज़ को आप समझिए। या आपकी जो मेहनत है, ये मैंने जो नोट्स वगैरह बनाए हैं, मैंने 2017-18 में बनाए थे दोस्त, 22 में मेरा एक, एक जब मैंने छोड़ दी प्रिपरेशन, उसके बाद जब मैंने स्टार्टेड टू टीचर, उसके बाद देन मेरे पास टाइम बचे थे तो मैंने दिया, तो मेरा फ्री निकलने लग गए। और कौन से नोट्स है, वही पुराने वाले से जो मैंने मेहनत करी थी वो, राइट। तो ऐसा होता है, hard work never goes in vain. हम चाहे कितना भी दोस्त चिल्ला ले, कितना भी किसी को कुछ भी कह ले, भाई ultimately UPSC will find those 13,000 people who will get selected at all cost. It is as simple as that, ठीक है। तो बहुत बीवेयर रहें, कौन से कोर्सेज ले रहे हैं आप, किसको ज्वाइन कर रहे हैं, कैसे ज्वाइन कर रहे हैं, how is he going to help you, right, is there a some kind of push, right. मैं भी Mentorship प्रोवाइड करता हूँ, मुझे पता है क्या है कैसे है, ठीक है। बट अगेन मैं ओपनली कहता हूँ दोस्त, मैं आपका सिलेक्शन नहीं करवा सकता जब तक आप नहीं चाहें, राइट। मैं आपके साथ लगूंगा डेफिनेटली, राइट। मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है क्या करना है, बट दोस्त करना तो आपको पड़ेगा ना यार। अब मैंने आपको ये 20 क्वेश्चन वाला बताया, ठीक है, राइट। तो इसको करना तो आपको है ना, आपको डेली नोट्स बनाने हैं ना। अगर आप नहीं बनाओगे तो कैसे होगा। मैं आपके साथ हूँ, अगर आपने कोर्स वगैरह ज्वाइन किया है, जब मैं लॉन्च वगैरह करूँगा तो मैं आपको अपने नोट्स दूंगा, मैं आपके साथ लगूंगा, बट अगेन करना तो है ना यार। आप ये समझो। अब जैसे अभी मैं आपको बताऊँ, मैं जीएस एथिक्स का करा रहा हूँ, तो उसमें मैंने बोला है कि मैं सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करता हूँ, कि मॉडल आंसर दे रहा हूँ, ये वो कर रहा हूँ, बट अनटिल अनलेस आप खुद से वो करोगे नहीं, खुद वो क्लासेस को मैं आके वो मेरे साथ बैठोगे नहीं, डिस्कशन नहीं तो करोगे, मैं जो होमवर्क दे रहा हूँ, राइट, एग्जाम्पल्स ढूंढने को आप नहीं करोगे तो कैसे होगा यार, ठीक है। सो कोर्सेज के अगर आपको फ़ायदा उठाना है तो please make sure you work 10 times harder than what you are being provided in those courses.
Then only it will help you. Any recorded videos, कुछ क्रैश कोर्स, अब, अब ये ना सरफेस वाली चीज़ नहीं चलेगी यूपीएससी में। Now UPSC wants you to spend time on your own, give time, do some background researches, ठीक है, राइट, वो आप करो। And this this is what I have written, it is called as the PhD of the papers. PhD of the paper क्या है? अगर लेटर से फ्लैग पे आया है, फ्लैग कोड पे, तो फ्लैग कोड को आप अच्छे से पढ़ो, that itself becomes a part of the syllabus. अगर देखो इस बार जैसे वो वाला क्वेश्चन आया था कि एमपी एमएलए का वोट इन द प्रेसिडेंट, भाई वो 2018 में पूछा गया है, बस उस टाइम सिंपल पूछा गया था कि vote of the MP is is you can say in all the states is equal, vote of the MLA of all the states. इस बार उन्होंने और डीप पूछ लिया, अरुणाचल प्रदेश, केरला वगैरह में कर दिया। तो the point is now UPSC is going deep and deep and deep. They are not going to give you such easy, you can say low hanging fruits जो कि पहले बहुत होते थे। अब क्या है, दो चार पाँच दस सवाल मिल गए तो मिल गए। अब उन्होंने सब्सटैंशियली अपना लेवल बढ़ा लिया है, सब्सटैंशियली लेवल को डीप कर दिया है, substantially the exam is getting more and more random. But again knowledge तो आप बढ़ाओ ना, आप अपनी नॉलेज को बढ़ाओ, कितना भी रैंडम पेपर आए it will be under your, कहते हैं ना, अगर मैं इसको यहाँ पे ड्रॉ करूँ, कितना भी ऐसे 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 कुछ भी रैंडम आए, if your knowledge is this, तो वो यहीं से कहीं से ही होगा, ठीक है। और ये नॉलेज एक दिन में ऐसे नहीं बढ़ती, पहले ये होती, फिर ये होती, फिर ये ऐसे होती है। डेली डेली आप वर्क करो, डेली डेली आप वर्क करो, नेट पे करो, एक दिन आपकी नॉलेज पूरी इसके बराबर इतनी बड़ी आपकी नॉलेज बन जाएगी। तो this is what I wanted to say. अगर आप प्री की तैयारी कर रहे हो भाई, सिंपली समराइज करना चाहूँ तो तीन चार पॉइंट्स मैं क्विकली रिपीट करता हूँ। First and foremost, you know what is the demand of the exam, ये नॉलेज के बारे में बात करता है। डेली आप देखिए थोड़े क्वेश्चंस करें जिसके आप प्रॉपर नोट्स बनाएं। इसके लिए सी सैट को आप बिल्कुल सीरियसली ले डेली आप सी सैट भी पांच क्वेश्चन करें, प्री पे स्पेशली फोकस करें, एंड जो भी आप एग्जाम ये आप प्रिपरेशन मोड में है, थोड़ा सा टाइम डेली प्री के लिए ज़रूर निकालें। कोई भी रैंडम वीडियोज़ वगैरह देखें ना, कोई भी ऐसी एलिमिनेशन ट्रिक और ये सब ना के में फंसे, ये सब सब झांसे हैं, ऐसे कोर्सेज जो कुछ रिकॉर्डेड वीडियोस भेज दे रहे Mentorship के नाम पे, उसमें ना फंसे, टाइम वेस्ट होगा। और दोस्त मोस्ट इंपॉर्टेंट, अपने पे भरोसा रखें, अपने हार्डवर्क पे भरोसा रखें, आज नहीं तो कल सेलेक्ट हो गए। क्यों? क्योंकि मेरे दोस्त कोई ना कोई सेलेक्ट हो रहा है। I hope this video was helpful. किसी को भी कोई भी डाउट है, कुछ कुछ भी है, तो this is my Telegram ID, Sumit is there, इस पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, राइट। सिंपली आप Telegram पे जाके इस पर पिंग कर देंगे एंड आई डेफिनेटली रिप्लाई। अगर आपको मेरी Mentorship पे लेनी है फॉर द एथिक्स, अभी मैं सिर्फ एथिक्स पढ़ा रहा हूँ क्योंकि ऑब्वियसली बात है अभी मेंस का ज़माना है, तो you can simply visit W W dot civils club dot in. चलिए मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए this is me Sumit signing off, bye bye.